हेलो दोस्तों, कैसे हो सब? दोस्तों देखिए एक प्लानर मशीन है, इसको जो है रिपेयर करेंगे। और यहाँ पे देखिए जिसका जो प्रॉब्लम है ये इस तरफ का जो बेयरिंग है हमारे, जो जहाँ पे ब्लेड लगता है रोलर, ये साइड का जो बेयरिंग है पूरी तरह से फट चुका है और ये चलाने पर जो है बहुत ही ज़ोर से जो है आवाज़ कर रहा है फटने का, बेयरिंग क्योंकि ख़राब हो चुका है। तो इसको कैसे डीअसेंबल करेंगे और कैसे जो है बेयरिंग को चेंज करेंगे, थोड़ा सा दिक्कत होता है यहाँ पे ये सारे चीज़ों को खोल करके जो है हमको इसका जो बेयरिंग है इसको रिप्लेस करने के लिए। लेकिन हम जो है ये वीडियो में आप लोग को बहुत ही आसान तरीके से जो है यहाँ पे दिखाएंगे और आप लोग यहाँ पे देख करके जो है इसको बहुत ही आसानी से जो है डिसअसेंबल कर सकते हो। तो पहला चीज़ है ये बेल्ट को निकालना है। देखिए बेल्ट को इस तरह से थोड़ा सा अपने तरफ में ऊपर तरफ में खींच खींच करके जो है आप घुमाते रहेंगे, ये चला आएगा। उसके बाद ये जो दो पुली यहाँ पे लगा हुआ है, ये दोनों पुली को हम लोग को निकालना है। तो ये बड़ा वाला पुली जो है ये हमारे ब्लेड का सेक्शन का है। तो इसको निकालने के लिए देखिए ये हमारे जैसे हमारे नट बोल्ट वगैरह खोलते हैं वही दिशा में ये खुलने वाला है। तो इसके लिए देखिए जहाँ पे ब्लेड लगा हुआ है वो रोलर में इस तरह से आपको स्क्रू ड्राइवर को फंसा लेना है। फंसा करके ये देखिए ये उल्टी दिशा में हमारे नट बोल्ट जहाँ खुलते हैं तो वही दिशा में ये खुल जाता है। अभी बारी आती है हमारे जो ये आर्मेचर का साथ जो पुली लगा हुआ है, इसको खोलने में थोड़ा सा दिक्कत है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे जहाँ जिस तरह में हमारे कार्बन ब्रश वगैरह लगा होता है, ये साइड में एक कवर लगा हुआ है, इसको निकालना है। निकाल करके आपको जो है पहले आपके जो मशीन में जो कार्बन ब्रश वगैरह लगा हुआ है सभी को आपको निकाल लेना है। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि ये देखिए गोड़ा वोड़ा बहुत ही जो है यहाँ पे पड़ा हुआ है, आपको थोड़ा सा निकाल भी देना है इसको। तो ये देखिए यहाँ पे आर्मेचर को हम लोग को पकड़ना है, उसके बाद इसको बाहर निकालना है। आप चाहे तो इस तरह में जहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारे हम जहाँ पर पकड़ रहे हैं यहाँ पे जो एक दूसरी तरफ का जो बेयरिंग है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो इसको भी ठोक करके या तो आप पूरे आर्मेचर को बाहर निकाल सकते हो, लेकिन हम यहाँ पे बाहर नहीं निकालेंगे पूरे आर्मेचर को, फिर लगाने में आपको बाद में जो है दिक्कत हो सकता है। तो तरीका यहाँ पे हम बताएंगे, लेकिन बहुत ही ध्यान से आपको करना है, नहीं तो आपका जो यहाँ पे हमारे जो आर्मेचर लगा हुआ है, तो देखिए यहाँ पे हमने ब्रश को निकाल दिया है। अभी ब्रश को निकालने के बाद हमारे जो कार्बन ब्रश का जो होल्डर होता है यहाँ पे, इसको भी निकाल लेना है। तो यहाँ पे छोटा-छोटा दो स्क्रू लगा हुआ है, ये दोनों स्क्रू को जो है थोड़ा सा लूज़ कर देंगे तो हमारे जो ब्रश का जो होल्डर है ये चला आएगा। तो थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर का मदद भी यहाँ पे ले सकते हो। तो पहले हमारे जो कार्बन ब्रश का होल्डर है वहाँ पे ये देखिए एक छोटा सा जो है कनेक्शन लगा हुआ है, इसको पहले हटा लेना है दोनों तरफ में।
तो ये देखिए हमारे कार्बन ब्रश का जो होल्डर है ये साइड हो चुका है। अगर आपके पास इस तरह से ख़राब कोई कपड़ा है तो इसको रख लेना है। यहाँ पे हमारे जो कम्यूटेटर लगा हुआ है और इस तरह से जो मंकी प्लस होता है इसको अच्छी तरह से बीच में फंसा लेना है। फंसा करके बहुत ही ज़ोर से आपको जो है पकड़ के रखना है, हिलना नहीं चाहिए, मूव नहीं होना चाहिए। अगर आप इस तरह से कपड़ा वगैरह नहीं बिछाएंगे और ये अगर घुमाते समय अगर मूव हो गया तो आपका जो कम्यूटेटर है यहाँ पे यहाँ पे स्पॉट पड़ सकता है। तो क्योंकि हम जो है हमेशा इसको निकालते रहते हैं, तो देखिए हम कैसे इसको पकड़ के जो है इसको लूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पन्ना जो है थोड़ा सा साइज़ जो है इसका छोटा हो रहा है, तो हम यहाँ पे जो हमारे जो सिलाई रेंस है इसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए ये ये निकलेगा आपको जो है उल्टी दिशा में निकलेगा। इसका जो लूज़ करने का जो दिशा है उल्टी दिशा में निकलेगा। जिस तरह में हम लोग नट को टाइट करते हैं राइट साइड में, तो ये राइट साइड में जो है घुमाने पर ये लूज़ होगा और टाइट करते समय जो है इसको जो है उल्टी दिशा में घुमाना है, उसके बाद ये टाइट होगा। तो इसको ये दोनों पुली को हमने निकाल दिया है। अभी निकालने के बाद जो है यहाँ पे जो चार पांच स्क्रू लगा हुआ है यहाँ पे कवर में, इसको हटा लेना है। सारे स्क्रू को ध्यान से आपको निकाल लेना है। देखिए बीच में भी एक स्क्रू लगा हुआ है, इसको भी निकाल लेना है। और यहाँ पे आपको जो है ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना है। ये जो है कस्टर का बना हुआ है ये कवर जो है, तो टूटने का जो है चांसेस बहुत होता है यहाँ पे। तो दोस्तों देखिए वीडियो में बने रहिए। अगर चैनल में अगर पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ जो है सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ जो है नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने के साथ ऑल बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ जा कर के एक बार लाइक कर दीजिएगा। तो ये देखिए ये स्क्रू ड्राइवर का मदद से थोड़ा सा इस तरह से जो है अगर बाहर ऊपर दिशा में आप खींचेंगे इस तरह से तो ये चला आएगा। थोड़ा सा दबा करके आपको खींचना है। तो ये देखिए हमारे जो बॉडी है ये निकल चुका है, आर्मेचर भी निकल चुका है। तो अभी ये देखिए यहाँ पे जो हमारे जो ब्लेड लगा हुआ है यहाँ पे रोलर जो है इसको हटा लेना है। तो ये थोड़ा सा छोटा सा छोटा जो हमारे है मेरा, इसका इस्तेमाल किया है हमने यहाँ पे। तो ये जो है निकल चुका है। तो देखिए ये बेयरिंग का नंबर अगर जानना है तो देखिए सिक्स टू नाइन इसका बेयरिंग का नंबर है।
तो अगर पुलर है तो पुलर का मदद से आप बेयरिंग को हटा सकते हो। ये ये इस तरफ का बेयरिंग बिल्कुल सही है। तो ये देखिए उल्टी दिशा में जिसमें हमारे बेयरिंग ख़राब हुआ था, तो यहाँ पे ये नया बेयरिंग को हम लोग लगाएंगे। तो पुलर का मदद से आप निकाल सकते हो अगर पुलर है तो, नहीं तो आप कोई भी स्क्रू ड्राइवर का मदद से भी जो है थोड़ा सा हैमर से जो है नीचे रख करके इसको ठोक करके निकाल सकते हो। तो यहाँ पे हमने जो है बेयरिंग को लगा दिया है। बेयरिंग का नंबर जो है ध्यान से नोट करके रखिएगा, सिक्स टू नाइन बेयरिंग का नंबर है। और दोनों तरफ में जो है बेयरिंग एक ही साइज़ का जो है लगता है यहाँ पे। तो अभी देखिए हम इसको फटाफट जो है लगाएंगे। और अंदर गुड़ा वगैरह बहुत ही पड़ा हुआ है क्योंकि ये लकड़ी वगैरह को जो है छीरते रहता है। तो ये देखिए इसको लगाएंगे, लगा करके ये नीचे तरफ में उल्टी दिशा में जहाँ पे बेयरिंग लगता है उस उस तरफ में एक बार देख लेना है, बेयरिंग सही जगह पे जो है पड़ा है नहीं पड़ा है ये चेक कर लेना है। तो सही जगह पे गिरने के बाद ही आपको जो है यहाँ पे ठोकना है। तो ये देखिए हमारे आर्मेचर का बेयरिंग जो है, इसका जो बेयरिंग का जो खांचा बना हुआ है, खांचे में नहीं पड़ा है अभी। तो इसको सही तरीके से आपको बैठा लेना है। बैठा करके देखिए हैमर का मदद से थोड़ा सा इस तरह से, और दोनों तरफ में ध्यान से देखना है आपको। अगर इस तरफ में अगर खांचे में अगर बेयरिंग नहीं गिरेगा और आप उस तरफ से अगर ठोकते रहेंगे तो ये जाएगा नहीं, और ये कास्टर का जो बॉडी है, कवर जो है, ये फट फटने का भी चांसेस होता है यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे हैमर का जो है इस्तेमाल किया है हमने। उसके बाद देखिए सही तरीके से इसको जो है जगह में बैठा लेना है। और ये जो जितना भी यहाँ पे स्क्रू वगैरह लगा हुआ था सभी को जो है लगा लेना है अच्छी तरह से टाइट करके। तो ये देखिए हमने स्क्रू को लगा दिया है, अभी पुली को लगाएंगे। तो ये पुली को लगाने के लिए देखिए ये बड़ा वाले को जिस तरह में हम लोग नट बोल्ट को टाइट करते हैं उसी दिशा में इसको टाइट करना है। और ये देखिए टाइट हो चुका है, और टाइट जो है आपको अच्छी तरीके से करना है यहाँ पे। तो ये देखिए ये स्क्रू ड्राइवर इस तरह से आप फंसा करके रखिएगा और ज़ोर से पकड़ के रखिएगा, और ये टाइट हो गया हमारा। तो अभी ये देखिए दूसरी तरफ का जो पुली है छोटा वाला, तो इसको देखिए इस तरह से उल्टी दिशा में आपको घुमाना है। और सेम तरीका है यहाँ पे जो पहले हमने दिखाया था, यहाँ पे हम जो है ये मंकी प्लस का इस्तेमाल करेंगे। तो बीच में आराम से आपको पकड़ना है, ज़ोर से पकड़ के रखना है। इसमें जो है आप घुमाने पर जो है आपका आर्मेचर घूमना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका जो आर्मेचर है, कम्यूटेटर है, वहाँ पे जो है चोट लग सकता है। और सबसे बेस्ट तरीका है एक पतली सी जो है छोटा सा जो है आ, कोई भी कपड़ा ले लीजिए ख़राब वाला, और कम्यूटेटर के ऊपर जो है बिछा करके रखिए। उसके बाद अगर मंकी प्लस अगर आपके पास है तो उससे जो है आप पकड़ सकते हो यहाँ पे। और चेक कर लेना है कहीं आर्मेचर में जो है चोट तो नहीं लगा है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको फिटिंग कर दिया है। तो अभी ये बेल्ट को लगाएंगे।
बेल्ट को लगाने के लिए भी बहुत ही आसान है। देखिए थोड़ा सा एक तरफ से जो है लगा करके जो है इस तरह से घुमाइएगा दबा दबा करके, और ये जो है अपनी जो खांचा बना हुआ है यहाँ पे पुल, पुली में जो खांचा बना हुआ है, खांचे में जो है ये गिर जाएगा। और ये हो, हो चुका है हमारा फिटिंग। अभी जो है इसका जो होल्डर है, होल्डर का दिशा आपको देख लेना है, क्योंकि जो कार्बन ब्रश है किस तरह से यहाँ पे लगने वाला है ये चीज़ को देख लेना है। देख करके ये होल्डर को लगाना है, लगाना है आपको। खड़ा नहीं होना चाहिए। आपका जो आर्मेचर का जो दिशा है कम्यूटेटर का और जो कार्बन ब्रश का जो आ, हमारे जो कार्बन ब्रश होता है उसका डायरेक्शन सेम होना चाहिए। अगर आ, आप जो है इसको घुमा करके लगाए देंगे और उसके बाद जो है आपका कार्बन ब्रश अगर खड़े खड़े पोजीशन में होगा तो उसमें जो है बाद में दिक्कत हो सकता है। तो ये हमने लगा दिया। अभी इसका जो कनेक्शन हमने निकाला था ये देखिए, सिर्फ फंसा देना है यहाँ पे जो हमारे जो होल्डर लगा हुआ है उसको ऊपर पीतल का जो कनेक्शन के लिए दिया हुआ है वहाँ पे फंसा लेना है। और ये देखिए ब्रश को अभी लगाएंगे। तो ये देखिए फिटिंग हमने कर दिया है पूरी तरह से और अभी मशीन को चलाएंगे देखिए। और देख सकते हो यहाँ पे हमारे मशीन जो है बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, बिल्कुल साइलेंट है अभी। और शुरू में जो है ये बहुत ही ज़ोर से जो है शोर कर रहा था और कट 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 कर आवाज़ जो है यहाँ से निकल रहा था, क्योंकि बियरिंग जो है यहाँ पे ख़राब हो चुका था। तो दोस्तों वीडियो देख करके आप लोग को कुछ ना कुछ जो है समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।